जय माता दी गाइस, कैसी है हमारी यूट्यूब फैमिली? आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे, खुश होंगे, अपनी ज़िंदगी मस्त होंगे। माता रानी सबको खुश रखें। तो सुबह के नौ बज रहे हैं और माँ भगवती की पूजा पाठ करने के बाद हम और हमारी सासू माँ ऊपर के छत में आ गए हैं और यहाँ की कर रहे हैं साफ़ सफाई। तो जितने गमले हैं ना, इनको हम अंदर स्टोर में रख देते हैं, क्योंकि इन गमलों में ना कुछ भी पौधा नहीं लगे हुए हैं और इनके नीचे ना इतनी मिट्टी है, इतनी धूल है। तो यहाँ पर ना हम कर लेते हैं धुलाई और सासू माँ ना जाल को हटा करके और जाल में लगा रही पोछा और हमसे बोल रही हैं कि शोभा भी बहुत काम करना है, हमने रख दिया है साबूदाना बॉयल होने के लिए, साबूदाना के पापड़ भी बनाना है। तो हम बोल रहे हैं कि अभी नहीं ये सब काम करेंगे, पहले नाश्ता करेंगे फिर काम करेंगे, क्योंकि अगर सुबह सुबह चाय भी नहीं नौ दस ग्यारह बजे तक मिलती है ना, तब भी थोड़ी बहुत ना सर भारी भारी सा हो जाता है। लेकिन अभी ना हम लोगों का टाइम है साढ़े दस या ग्यारह बजे चाय लेने का। सुबह से ना सिर्फ पानी ले लेते हैं गरम और इसके बाद काम में लग गए थे। लेकिन ये होली की साफ़ सफाई, पापड़ बनाना, चिप्स बनाना कितना भारी काम होता है। तो आ गए हैं जी हम किचन में और दाल हमारी पक गई है, क्योंकि दाल हम रख गए थे स्लो गैस में, तो इधर हमारी दाल भी पक गई है और इतनी तेज़ धूप है कि हालत ख़राब हो गई। तो यहाँ पर हम बना रहे हैं अपने लिए कुछ नाश्ता, क्योंकि इनका था फास्ट और आज ये भी है घर में। तो अब देखो क्या कैसे, क्योंकि होली की तैयारियाँ चल रही हैं और थोड़ी थोड़ी करके ना सब बच्चे भी कह रहे हैं कि पापा ये लाना है, गुलाल लाना है, कोई कह रहा पिचकारी लाना है, सासू माँ कह रही हैं कि गांव मत जाओ, यहीं रुको, यहीं की होली कर लो। तो मतलब ऐसे सब की ना बातें चल रही हैं। तो अपने घर में ना ऊपर नीचे ना काम के लिए ना सोचना नहीं पड़ता, सभी लोग थोड़ी थोड़ी कामों में लगे रहते हैं तो अच्छा रहता है और कहीं जाने की आवश्यकता भी नहीं पड़ती। पूरा दिन मतलब ऐसे ही ऊपर नीचे घूमते रहो ना तो ऐसे ही हम लोगों का हो जाता है। तो आज ना हम अपने नाश्ते के लिए क्या बना रहे हैं, भुना हुआ चना है और लैया है, तो इसी को थोड़ी सी हम गर्म कर लेते हैं और लेते हैं चाय। इधर हमारी दाल भी पक गई है और इसके बाद ना चाय हमारी पक रही है, हमने चावल भी निकाल लिया और ये रात का बासी दूध है तो इसी को चाय में डाल देते हैं। और ये भुना हुआ मतलब चना और लैया ना बहुत ही टेस्टी रहता है। आज ना हमने अपने पसंद का नाश्ता बनाया है और इसको तो सासू माँ नहीं खाएंगी क्योंकि बाहर की चीज़ें ना वो कुछ भी नहीं खाती हैं। और आज कह रही हैं सिर्फ हम चाय ही पियेंगे और आवाज़ दे रही हैं कि शोभा जल्दी आओ, साबूदाना मतलब ठंडा हो रहा है, ठंडा होने के बाद ना तो गड्ढा हो जाएगा। तो हमने कहा सासू माँ जब तक चाय नहीं पी लेंगे तब तक कुछ भी काम होने वाले नहीं हैं। और ये मतलब चाय पीना ना हमारी सासू माँ ने ही हमको सिखाया है। पहले मायके से ना हम कभी भी चाय नहीं पीते थे। और इधर हमारे पतिदेव भी आ गए तो इनको भी चाय दे दी। आज ना बैठ करके हम नाश्ता कर लेते हैं। और ये चना लैया ना थोड़ी सी खाने में टाइम लगता है तो जल्दी कर लेते हैं नाश्ता।
आज ये भी है घर में ना, क्योंकि हम लोगों को ना मार्केट भी जाना है तो अभी देखते हैं कब तक हम लोगों का जाना हो पाता है। और गाजर थोड़ी रखी थी ना तो इसको कद्दूकस कर लेते हम सोच रहे हैं इनके लिए बना देंगे गाजर का हलवा, लेकिन ये खाने वाले नहीं हैं, करे हमको कुछ भी नहीं खाना है और अपने लिए ना गर्म पानी कर रहे हैं। मीना ने बनाया है बच्चों के लिए छोले और भटूरे तो बच्चों को निकाल देते हैं, ये लोग भी नाश्ता पहले कर लेते हैं, इसके बाद हमारे अपने आगे के काम शुरू होते हैं।
यहाँ पे क्या रखा है?
यार वो बांदा से बेचारे को बुलाए थे।
हाँ जी, हम और हमारी सासू माँ दोनों लोग आ गए हैं छत में। तो ये देखिए साबूदाना पक करके तैयार है और ये ग्रीन ग्रीन जो दिख रहा है ना, तो हम पूछ रहे हैं अपनी सासू माँ से कि ग्रीन क्यों है, तो कह रहे हैं शोभा हमने ना इसमें जीरा बहुत डाल दिए है इसीलिए ऐसा ग्रीन हो गया है। तो पन्नियों को ना पहले अच्छे से हम गीले कपड़े से पोंछ लिए हैं, क्योंकि डेली ना कुछ ना कुछ बन रहा है, कभी चिप्स कभी आलू के पापड़, और हवा बहुत तेज़ चल रही है तो धूल हो जाती है। आप लोग भी ना जब भी बनाइए तो अच्छे से पन्नियों को साफ़ कर लीजिए तभी बनाइए। तो यहाँ पर हमने चूड़ी निकाल लिया है और चूड़ी ऐसे रख करके और साबूदाना ऐसे डाल डाल के बनाओ ना तो पापड़ एकदम से गोल आकार में बनते हैं और बहुत अच्छे बनते हैं। तो ये जब सूख जाएंगे ना तभी समझ में आएगा कि हमारे पापड़ अच्छे बने हैं कि नहीं बने हैं। शाम को चार बज रहे हैं और हमने पापड़ पलट भी दिया और सासू माँ इतनी खुश हैं कि हमारे पापड़ शोभा कितने अच्छे बने हैं। तो हमने कहा सासू माँ मेहनत भी तो पड़ी है, डेढ़ दो घंटे हम लोगों ने धूप में बैठ करके ऐसे बनाया और स्लीपर भी नहीं पैरों में डाले थे, इतनी मतलब गर्म छत थी और एक एक पापड़ को ना ऐसे पलट रहे हैं। वैसे सूखने के बाद ना जब आप इनको निकालोगे ना तो फूल फूल कर कितने बड़े बड़े होंगे। पापड़ अंदर रखने के बाद ना हम लोग आ गए हैं मार्केट बच्चों को लेकर के, और कृष्णा को, मनु को, गोविंद को थोड़ी थोड़ी कुछ ना कुछ सामान लेना था, तो हम मीना और एक हमारी दीदी जी हैं उनके साथ आ गए हैं। यही बंगला बाज़ार में ना मॉल खुली हुई है तो वहीं पर हम आए हुए हैं। तो यहाँ पर कृष्णा टी शर्ट वगैरह देख रहे हैं। अब कृष्णा ना मॉल से सिर्फ एक शर्ट लेकर के आ गए और इन बच्चों के लिए ना हम पानी पूरी लेकर के आ गए हैं, तो ये लोग भी आराम से खा रहे हैं और सासू माँ बैठ कर के देख रही हैं। तो हम बोल रहे हैं कि आप भी एक खा लीजिए, तो बोली नहीं हम नहीं खाएंगे। और ये भी आराम से लेट करके देख रहे हैं, तो बच्चों को खिला पिला देते हैं। इसके बाद लगते हैं अपने कामों में। शाम के ना साढ़े आठ बज रहे हैं, तो हम जा रहे हैं माँ भगवती की आरती पूजा करने और इसके बाद ना आपकी दीदी लग जाएगी किचन में। आगे हमने कोई वीडियो नहीं शूट किया था, ये दूसरे दिन का ब्लॉग है। सुबह के ना साढ़े दस बज रहे हैं और हम और ये दोनों लोग आए हुए हैं मार्केट। तो होली का पूरा सामान ले लेते हैं यहाँ से, मैदा है, छोला है, राजमा है, पापड़ वगैरह है और काफ़ी सामान है। आप लोगों को ना घर में दिखाएंगे कि हमने क्या क्या लिया। हम लोग आ गए मार्केट से, पूरा बोरी भर के सामान ले आए हैं।
हाँ बोरी भर के सामान ले आए।
देखिए हम लोगों को ना होली करने जाना है गांव, वैसे तो हम लोग हर साल जाते हैं, तो ये सब पूरा गांव के लिए सामान है, मतलब गांव मैदा है, पिसी हुई शक्कर है, गरी के गोले हैं।
गाँव। हम्म। गाँव पूरा।
तो यहाँ ना हम ज़्यादा कुछ भी नहीं निकालेंगे। वहीं और वो क्या कर रहे हैं, जब बोरी लेकर के बाइक पे बैठे ना तो हमारे जी से पूछे, हम सोच रहे थे कृष्णा कहीं ये गिरा ना दे हमको।
और जब बोरी नहीं बोरी लेके जब मैं जी से पूछो।
<laughs> नहीं तो हमने आपसे कहा कि आराम से चलिएगा, गिराइएगा नहीं, क्योंकि
बुग्गी से पूछो।
बुद्धि नहीं गया था।
क्योंकि भरोसा थोड़ी था, आप गिरा भी सकते थे ना कृष्णा। बच्चे हंस रहे हैं तो जल्दी ये सब रखते हैं, इसके बाद इनको निकालते हैं खाना, हम भी खाते हैं खाना, क्योंकि अभी तक ना हमने खाना भी नहीं खाया है।
बुग्गी। काहे बात काहे बात की बुग्गी?
इस बार ना हम लोग बेस्ट प्राइस नहीं जा पाए, नहीं वहीं से इकट्ठे सामान ले आते थे, क्योंकि बच्चों के ना एग्ज़ाम चल रहे हैं, इसी वजह से नहीं जा पाए। और वहाँ का सामान ना हमको ज़्यादा ही अच्छा समझ में आता है, लेकिन कोई बात नहीं, इस बार जल्दी में ना तो हम लोगों ने बंगला बाज़ार से ही शॉपिंग कर लिया है। तो एक एक सामान बोरी से निकाल रहे हैं और कृष्णा लिए हुए लिस्ट तो मिला रहे हैं कि पूरा सामान हमारा है कि नहीं है। लेकिन अभी बच्चों के लिए पिचकारी नहीं आई है, ना तो रंग गुलाल कुछ आया है। अभी ये शाम को जाएंगे ना तभी सब लेकर के आएंगे। तो हम निकालने के बाद जो हमको गांव ले जाना उसको बोरी के अंदर सब पैक कर लेते हैं। और इनको ना बहुत तेज़ भूख लगी है तो कह रहे हैं जल्दी ये सामान रखने के बाद ना हमको रोटी सेको, खाना सबके लिए निकालते हैं। इनकी आदत पड़ी हुई है ना सुबह सात बजे खाना खाने की, लेकिन आज ना हमने सुबह इनको बना दिया था पोहा, तो पोहा का नाश्ता इन्होंने कर लिया था। और दोपहर में हमने यहाँ बनाया है दाल चावल सब्जी रोटी टमाटर की चटनी। तो पहले सासू माँ पापा जी को दे आते हैं, क्योंकि वो पूजा करने के बाद ना ऊपर के हॉल में ही आराम करते रहते हैं। और ऊपर से नीचे का नज़ारा भी दिखा दिए हैं, यानी कॉलोनी का। और इतनी तेज़ धूप है ना कि बिल्कुल सन्नाटा हो जाता है, ऐसे लगता है जैसे अप्रैल मई की धूप हो। और गर्मी भी हल्की फुल्की वाली पड़ने लगी है। तो जल्दी सबके लिए सेंक लेते हैं रोटी, और बच्चे भी बस आते ही होंगे। कृष्णा गोविंद तो यही हैं, उनके मतलब साढ़े दस बजे तक आ जाते हैं, लेकिन अभी मनु नहीं आए हुए हैं, तो जल्दी अपने काम कर लेते हैं। दाल ना अभी हमने फ्राई नहीं किया था, क्योंकि सासू माँ को ना कड़ू चीज़ें बिल्कुल नहीं पसंद हैं।
पोछा का दे दिया।
डाल लिया।
प्रेस तो मेरे पापा पहनेंगे इसके ऊपर पहना है।
अरे वाह मनु, ये तो बहुत फिट है।
और ऊपर और ऊपर दिखा।
क्यों, दादी का लाया हुआ सामान अच्छा है?
देख
दो दो पहन, तीन तीन अंडरवियर
ऊपर कितने मस्त लगे।
वो चेक कर रहे इसके अगर
पहनोगे? एक पहले से अंडरवियर
और ऊपर
इनका बढ़ेगा तो और काम
पहने हो, दूसरी पहना,
ऊपर
होगा।
तीसरी पहन लिया।
और ऊपर
तीन तीन एक दो तीन।
अच्छा तीसरी।
ऊपर से ना देखा देखा। एक एक
जब भी अंडरवियर आते हैं ना तो मनु की दादी ही लाती है मनु को अंडरवियर, क्योंकि उनको साइज़ पता है।
देखे मनु?
क्यों मनु, साइज़ पता है ना दादी को?
चाहिए
कृष, कृष्णा क्या पता है? क्यों?
स्क्वायर
अच्छा।
कितनी
पापा जी का पता है कि नहीं? पापा जी, पापा जी का नहीं पता।
नहीं। वो गिरा नहीं छोटे बच्चे वाले।
नहीं बस यही।
कितने बजे जाना है मार्केट?
जिस जिस समय गाड़ी निकलवा
अच्छा, वो कह रहे हैं बाइक से जाएंगे। अरे आपके हाथ में तो मोबाइल आ गया, वीडियो कॉलिंग कर रहे हैं क्या किसी को? सासू माँ चला लेती है फोन, ये देखो।
प्रीति दी चाची।
प्रीति चाची कहाँ दिख रही है? कहाँ है इसमें प्रीति?
ये देख ये
अच्छा हाँ, सलमान खान।
ये देख नहीं वो है या का कहा थी और
चिड़िया।
नंदू है।
मदर टेरेसा।
लता मंगेशकर।
अच्छा, ये कौन है?
ज़ोर से पढ़ो।
अपने बेटे का फोन आज ले लिए हैं, बहुत
क्या चाहिए?
क्या चाहिए?
सुबह से फोन देख रहे हैं ना, तो कृष्णा ने कहा दादी पापा का फोन लेकर के दिखाओ, तो उन्होंने ले लिया।
नहीं बाबू नहीं चाहिए। नहीं चाहिए बाबू।
चलाओ।
भाई
ए कृष्णा, अब कब मिलेगा पापा का फोन?
पापा।
अब वो जब अब।
आज आप पूरा दिन लिए रहिएगा फोन, इनको दीजिएगा नहीं।
इतना पैसा खर्च हुआ है।
रूम में सबकी मस्ती चल रही है, तो हम अपने क्लीनिंग वाले काम भी कर लेते हैं, किचन के थोड़ी बहुत ये भी करते जा रहे हैं। और इसके बाद ना कृष्णा कह रहे हैं कि माँ प्याज से अच्छे से दाल को तड़का लगा दो, और मनु के लिए बनाए हैं दाल दरिया, क्योंकि इस समय ना उसको हम चावल नहीं दे रहे हैं, चावल वैसे भी नुकसानदेह है, लेकिन दोपहर में बच्चों को दाल चावल तो देना चाहिए। उसको ना दो तीन दिन से ना कोल्ड हो गया था, इसीलिए हम चावल नहीं देना चाहिए। हम सोच रहे हैं चावल दे देंगे ना तो खांसी आने लगेगी। और मसालदानी में ना थोड़ी बहुत मसाला भी डाल दी, क्योंकि कभी भी मसालदानी खाली नहीं रहना चाहिए। जैसे कि आप धनिया पाउडर है, हल्दी पाउडर जो भी आप डालते हो उस। तो कढ़ाई में पहले हम हींग डाल रहे हैं, जीरा डाल रहे हैं, इसके बाद हमने प्याज डाल दिया था, अब डाल दिए दाल। और मनु भी आ गए हैं, कह रहे माँ आज हमारा पेपर बहुत अच्छा हुआ है, गले आकर के लग रहे हैं।
आज का हिंदी हाँ सही सही बिल्कुल।
सही झूठ तो नहीं बोल रहे हो?
गा, गाइस मेरा आज का एग्ज़ाम बहुत मस्त गया।
मनु आ गए। सच में?
हाँ।
हम्म, हिंदी आते ही गले लगे हो।
हाँ।
हम्म? अब हम बनाने वाले हैं साबूदाना की खिचड़ी। तो कुकर में ना एक कटोरी हमने साबूदाना बॉयल कर लेते हैं और इसके बाद ना कढ़ाई में घी और जीरा हींग से तड़का दे करके साबूदाना की खिचड़ी टाइप बनाएंगे। साबूदाना की खिचड़ी ना हमको बहुत ही पसंद है। तो अपने सफाई वाले भी काम चलते जा रहे हैं, किचन में खाना भी बनता जा रहा है। शाम को ना पाँच बज रहे हैं, तो हम सोच रहे हैं साबूदाना की खिचड़ी हमारी बनी रखी है। एक तरफ हमने रख दिया है चाय पकने के लिए और ये खिचड़ी को हम गर्म कर लेते हैं। इसके बाद अपने कपड़े जा रहे हैं लेने, और ऊपर की छत में आज हमने कपड़े नहीं डाला था, यहीं बीच के बालकनी में ही कपड़े पड़े हुए हैं। तो ये देखिए हमारी साबूदाना की खिचड़ी ना एकदम से खिली खिली सी बनी हुई थी। तो कपड़े भी अपने फोल्ड कर लेते हैं और सासू माँ आवाज़ दे रही हैं कि ऊपर के हॉल के पर्दे वगैरह सब लगाना है, तो हम कृष्णा से कह रहे हैं कि कृष्णा आप लगा दीजिए। तो कृष्णा बाबू लगे हुए हैं काम में। इस ब्लॉग का एंड कर रहे हैं। जय माता दी गाइस।